दोस्तों, जब भी आप किसी ग्राहक के जाते हैं fan regulator को चेंज करने के लिए तो जब आप switch bord को ओपन करते हो तो आपको कुछ एक चीज़ नज़र आती है जो कि हर switch bord में आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जब खोलने के बाद आप fan regulator का कनेक्शन देखेंगे तो उस फैन का कनेक्शन में इस तरह की टेप नज़र आती है जो कि काफ़ी गलत है। तो आपको इसे रिमूव करने का सबसे बेस्ट और सबसे आसान ट्रिक दिखाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये fan regulator का एक वायर है। तो आपको क्या करना है, स्विच के अंदर जो एक लूपिंग कनेक्शन आ रहा है जो कि फेज़ कनेक्शन होता है, इसको यहाँ से रिमूव कर दे सिर्फ एक सिंगल स्विच के लिए, इसको हटा दे। अब आपको क्या करना है, fan regulator का जो एक वायर होता है उसको फेज़ में डायरेक्टली कर दे। जी हाँ, फेज डायरेक्टली चालू रहेगा यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पे स्विच के अंदर फैन का जो कनेक्शन आ रहा है ऊपर से, उसको यहाँ पे कनेक्ट कर दे, बिल्कुल सिंपल। यह तरीका एकदम जेन्युइन है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी fan regulator में। मैंने तीन से चार साल हो चुकी है इस ट्रिक को यूज़ लेते हुए, कहीं पे भी मिस्टेक नहीं।